Hello students, मैं हूं Ujjwal Chitransh और मैं आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं जिसका नाम है chitransh commerce classes. तो चलिए शुरू करते हैं। सो, स्टूडेंट्स, हमारा आज का जो इस वीडियो का टॉपिक है उसमें मैंने आपको बताया था कि मैं आपको न्यूमेरिकल अब सॉल्व करना सिखाऊंगा। जैसा कि मैंने अपने लास्ट वीडियो में आपको reserve, accumulated profit and goodwill के एडजस्टमेंट की सारी चीजें बताई थी। अब उन्हीं टॉपिक्स का मैं आज आपको एक न्यूमेरिकल सॉल्यूशन बताऊंगा। सो, मैंने एक क्वेश्चन पिक किया है, आप सभी लोगों के पास ये वाली बुक होगी। जैसा कि मैंने ऑलरेडी बताया कि मैं जो क्वेश्चंस पिक करता हूँ डी के गोयल की बुक से, पेज नंबर जो है वो four point three five three पर आपको मिल जाएगी, इलस्ट्रेशन नंबर फिफ्टी टू। तो ये न्यू बुक के अकॉर्डिंग पेज नंबर है। मैं क्वेश्चन एक बार वैसे पढ़ देता हूँ, आप लोग सभी लोग एक बार मैच कर लीजिएगा। क्वेश्चन को स्टेप बाय स्टेप जो सॉल्व करना है उसकी टेक्निक मैं आपको सिखाऊंगा। क्वेश्चन एक बार आपको समझ में आ गया तो फिर आपको सॉल्व करने में बिल्कुल प्रॉब्लम नहीं होगा। सो क्वेश्चन है, Ram and Mohan were partners in a firm sharing profits in the ratio four is to one. यहां पर हमारे क्वेश्चन में दो पार्टनर हैं, एक है राम और एक है मोहन। ये दोनों पार्टनर हमारे पास दिए हुए हैं और इनका प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो है फोर is to one का। फोर is to one हम कह सकते हैं, यानी कि फोर बाई फाइव और वन बाई फाइव। इसके बाद एडिशनल इंफॉर्मेशन क्वेश्चन में आगे है, on first three two thousand eighteen means first March two thousand eighteen को they decided to admit Sohan. तो यहां पर क्वेश्चन में लिखा हुआ है कि they admitted Sohan as a new partner for one third share in the profits of the firm. तो एक न्यू पार्टनर आ रहा है, यानी कि राम और मोहन पहले से ये पार्टनर हैं और इनके साथ अब एक नया पार्टनर ये जो है ये सोहन आ रहा है। और ये सोहन को इन्होंने कहा कि हम आपको वन बाई थर्ड प्रॉफिट में शेयर देंगे। तो ये सोहन क्वेश्चन में क्या हो गया हमारे यहाँ पर, न्यू पार्टनर हो गया। ये हमारे लिए न्यू पार्टनर है। फिर आगे क्वेश्चन में कंडीशन है, they fix the new profit sharing ratio as four is to two is to three. Means ये तो आया है क्वेश्चन में न्यू पार्टनर, इसको तो रखना है साइड में, लेकिन ये जो दो पार्टनर पहले से हैं तो इनका ये रेशियो क्वेश्चन के लिए क्या हुआ, ओल्ड रेशियो हुआ। और इसके बाद क्वेश्चन में जब ये न्यू पार्टनर आ गया तो इसका शेयर तो वन बाई थ्री है, लेकिन तीनों का मिला के एक न्यू रेशियो भी तो बनता है, आपको पता होगा। तो न्यू रेशियो जब बनेगा तो four is to two is to three, four is to two is to three का रेशियो बनेगा। तो डिनोमिनेटर चेक कर लेते हैं कितना हो जाएगा, थ्री टू फाइव, फाइव और फोर नाइन, तो four by nine, two by nine, three by nine. अब चलिए चेक करके आपको दिखा देते हैं। थ्री बाई नाइन को अगर हम कैंसिल करेंगे तो देखिए वन बाई थ्री बन जाएगा, थ्री वन जा थ्री एंड थ्री थ्री जा नाइन, देखिए ऑटोमेटिक ये रेशियो बन गया। तो ये इनके बीच में न्यू रेशियो, न्यू रेशियो क्यों दिया है क्वेश्चन में, क्योंकि एडजस्टमेंट ऑफ गुडविल का जब मैंने आपको एक टेक्निक सिखाया था अपने लास्ट वीडियो में, तो उसमें आपको बताया गया था कि एडजस्टमेंट ऑफ गुडविल में हमेशा जब एडमिशन के क्वेश्चन पढ़ेंगे हम एडमिशन चैप्टर के, तो वहां पे हम लोग सेक्रीफाइसिंग रेशियो निकालते हैं, और जब हम लोग रिटायरमेंट एंड डेथ पढ़ेंगे तो वहां गेनिंग रेशियो कैलकुलेट करते हैं। तो हमने जो क्वेश्चन अभी लिया ये एडमिशन चैप्टर का है, तो इसमें old ratio and new ratio, तो इनके बेसिस पे हम कैलकुलेट करेंगे अपना सेक्रीफाइसिंग रेशियो। क्वेश्चन में नेक्स्ट इंफॉर्मेशन है, the P L account on the date of admission showed a balance of thirty two thousand and bracket में मेंशन किया है डेबिट। तो मैंने आपको ऑलरेडी पहले बताया था एक बार क्वेश्चन में, जब मैंने लास्ट वीडियो आपको रिजर्व के लिए बताया है, तो पीएल अकाउंट का अगर डेबिट बैलेंस क्वेश्चन में है तो it means that कि ये क्वेश्चन में क्या है, लॉस है, और इनका लॉस बैलेंस यानी क्वेश्चन में टोटल है थर्टी टू थाउजेंड रुपीज, ये वैल्यू दिया हुआ है क्वेश्चन में पीएल अकाउंट के लिए। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन में, तो लिखा है the firm also had a reserve of rupees one lakh. Firm के पास रिजर्व भी है, तो यहां पर हमने रिजर्व भी मेंशन कर दिया। रिजर्व हमारे पास क्वेश्चन में दिया है वन लाख रुपीस का, सो वन लाख रुपीस का हमारा ये हो गया रिजर्व वैल्यू। नेक्स्ट इंफॉर्मेशन है Sohan is to bring sixty thousand as premium for his share of goodwill. Means ये जो सोहन नया पार्टनर आ रहा है, तो सोहन अपने साथ क्या कर रहा है, गुडविल का पैसा लेकर आ रहा है। तो Sohan bring share of goodwill, goodwill की जो वैल्यू वो लेकर आ रहा है, अमाउंट है सिक्सटी थाउजेंड रुपीज। ये हमारा पूरा वैल्यू क्वेश्चन में हो गया। अब यहां पर क्वेश्चन में ये नहीं कहा है कि ये जो गुडविल है ये ओल्ड पार्टनर डिवाइड करेंगे, तो हम डिवाइड नहीं करेंगे। मैंने आपको ऑलरेडी अपने लास्ट वीडियो में बताया था, आपने नहीं देखा तो जरूर देख लीजिएगा। फिर अब हम अपने क्वेश्चन पे आते हैं, तो showing your calculations clearly pass necessary journal entries to record the above transaction. तो ये हमारा पूरा पैटर्न हमने नोट कर दिया है। अब हम इसका आपको सॉल्यूशन दिखाएंगे, स्टेप बाय स्टेप हम कैसे क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। सो स्टूडेंट्स, चलिए अब इनके सॉल्यूशंस को हम देखते हैं। बट सॉल्यूशन से पहले मैंने जैसा कि आपको कहा कि अगर इससे रिलेटेड जो मैंने आपको जर्नल एंट्री पहले कॉन्सेप्ट इसके बताए थे, अगर आपने नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप उसे पहले देख लीजिएगा। सो कंडीशन यहां पर क्या है, सबसे पहले हम पीएल अकाउंट के डेबिट बैलेंस के लिए जर्नल एंट्री पास करेंगे। ये डेबिट बैलेंस है तो ओल्ड पार्टनर्स जो होंगे वो डेबिट होंगे, और अगर ये क्रेडिट बैलेंस होता तो ओल्ड पार्टनर्स क्रेडिट होते। किस तरह से वो सारी चीजें एक्सप्लेन हो चुकी हैं। तो पहले चलिए हम डेबिट बैलेंस के लिए पीएल अकाउंट की एंट्री करते हैं जो पार्टनर्स के अकाउंट से डेबिट होंगे। तो एंट्री थी old partners capital account debit, और हमारे क्वेश्चन में ओल्ड पार्टनर्स हैं राम एंड मोहन, ये दो पार्टनर्स हैं। तो हमने एंट्री कर दिया क्या, first Ram's capital account debit, फिर है Mohan, so Mohan's capital account debit to Profit and loss account, ये एंट्री बनेगी हमारी फर्स्ट। अमाउंट कैसे दिखाएंगे, तो प्रॉफिट एंड लॉस का बैलेंस हमारा है थर्टी टू थाउजेंड, तो प्रॉफिट एंड लॉस का क्रेडिट बैलेंस तो हमारा हो गया ये थर्टी टू थाउजेंड, बट जो कंडीशन बनेगी अब ये थर्टी टू थाउजेंड दोनों पार्टनर्स के बीच में डिवाइड होगा। इन which ratio, तो आपको ऑलरेडी बताया जा चुका है old ratio. Old ratio between Ram and Mohan is four is to one, denominator value is five, so thirty two thousand को हम सबसे पहले क्या करेंगे, फाइव से डिवाइड कर देंगे। तो तुरंत सिंपली कहेंगे अगर फाइव से डिवाइड करेंगे तो फाइव सिक्स हो जाएगा आपका थर्टी, टू जीरो करेंगे तो ट्वेंटी, फाइव फोर जा ट्वेंटी और रिमाइंडर हो जाएगा हमारा ये दो जीरो ऑटोमेटिक आ गया। अब सिक्सटी फोर हंड्रेड का मल्टीप्लाई हम फोर में एंड वन में कर देंगे, तो वन में करेंगे तो ऑलरेडी यानी मोहन के लिए तो सिक्सटी फोर हंड्रेड ही रहेगा, क्योंकि वन से करेंगे तो यही वैल्यू रहेगा, और हम फोर से मल्टीप्लाई कर देंगे तो वैल्यू हो जाएगा जीरो जीरो फोर फोर जा सिक्सटीन वन, और फिर फोर सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर और one twenty five thousand six hundred. अब प्लस करके भी चेक कर लिया जाए, सिक्स और फोर हो गया टेन, जीरो वन कैरी, और फाइव सिक्स और सिक्स ये वन वाला कैरी गया ट्वेल्व, वन टू और वन थ्री। तो याद रखिएगा आप कैलकुलेटर तो बिल्कुल मत यूज करिएगा, क्योंकि मैं खुद यहां पर सॉल्व करूंगा तो मैं कैलकुलेटर नहीं यूज करता हूं, क्योंकि मैं आपको इसके साथ ही साथ कैलकुलेशन ट्रिक्स भी सिखाऊंगा कैसे हम क्वेश्चंस को फास्ट सॉल्व करते हैं। तो ये कॉन्सेप्ट बहुत जरूरी है, बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बोर्ड में आपको कैपिटल कैलकुलेटर नहीं मिलने वाला है। तो यहां पर हो गया हमारे लिए पीएल अकाउंट की एंट्री फर्स्ट ये कंप्लीट हो गई। अब आएंगे जनरल रिजर्व पे। जनरल रिजर्व हमारे बैलेंस शीट की लायबिलिटी साइड में होता है। इसके लिए आपको जनरल एंट्री बताई गई थी, reserve account debit to old partners capital account. तो इसके लिए एंट्री हो जाएगी आपकी सबसे पहले reserve account debit to old partners capital account. Old में राम है और मोहन है, तो हम शॉर्ट में शॉर्ट में लिख दे रहे हैं Ram capital account to Mohan capital account. हो गया ये। रिजर्व का अमाउंट है वन लाख, सो वन लाख को हमने पहले यहां पर डेबिट में शो कर दिया एंड राम और मोहन में डिवाइड हो जाएगा फोर is to one के रेशियो में। तो फिर वही स्टेप है, फाइव से पहले हम डिवाइड करेंगे वन लाख को, फाइव से अगर डिवाइड किए तो वैल्यू आ जाएगा फाइव टू टेन ट्वेंटी थाउजेंड, तो मोहन के लिए वैल्यू हो गया ट्वेंटी थाउजेंड और राम के लिए क्या हो जाएगा फोर टू एट एटी थाउजेंड। तो देखिए दोनों हमारा टोटल आ गया वन लाख। ये हमारे लिए हो गई एंट्री। Clear concept. अब यहां पर आएंगे रिजर्व कंप्लीट होने के बाद जो मेन एंट्री हमारे पास क्वेश्चन में है वो है ये गुडविल के कैलकुलेशन के लिए। तो सबसे पहले गुडविल के कैलकुलेशन के लिए एंट्री जब होती है पास, तो सबसे पहले गुडविल का पैसा हमारे पास फर्म में आएगा, और फर्म में जब ये गुडविल का पैसा अमाउंट जो है हमारे पास आता है तो इसके लिए हम एक एंट्री बनाएंगे, फिर पार्टनर जो है उस गुडविल के पैसे को विड्रॉ करेंगे। तो स्टेप बाय स्टेप हम सारे प्रोसेस को देखेंगे यहाँ पे।
तो अब यहां पर हम देखेंगे इसके गुडविल की एंट्री के लिए। तो जैसे कि आप ये दोनों एंट्री देख चुके हैं पीएल अकाउंट और रिजर्व के लिए, तो अब हमारा जो गुडविल की एंट्री होती है, एंट्री आपको पहले ही बता दी गई है कि जो गुडविल का अमाउंट पहले न्यू पार्टनर पैसा जो है वो फर्म में लेकर आएगा। तो फर्म में जब पैसा वो लेकर आता है तो एंट्री क्या बताई गई थी आपको, bank account debit to premium for goodwill account. मैं शॉर्ट में लिख रहा हूं, आप लोग पूरा लिखिएगा। गुडविल का अमाउंट लेकर आया है वो है वैल्यू सिक्सटी थाउजेंड, ये सिक्सटी थाउजेंड वैल्यू लेकर आ गया। इसके बाद से आपको एक और एंट्री बताई गई थी कि ये जो प्रीमियम फॉर गुडविल वैल्यू आ रही है फर्म में, इसे क्या करेंगे, पार्टनर्स आपस में डिवाइड कर लेते हैं। तो आपको एंट्री क्या बताई गई थी इसके लिए, premium for goodwill account debit to, आपको बताया गया था ओल्ड पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट, लेकिन मैंने अपने ट्रिक के थ्रू बताया था कि हम ओल्ड पार्टनर आपको नहीं बताते, हम क्या बताते हैं आपको, सेक्रीफाइसिंग पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट। क्योंकि मैंने आपको कहा था कि क्वेश्चन में अगर पार्टनर सेक्रीफाइस कर गए, फॉर एग्जांपल ओल्ड पार्टनर यानी कि ये जो पार्टनर सेक्रीफाइस करेंगे, अगर हम सेक्रीफाइसिंग रेशियो कैलकुलेट करेंगे, राम एंड मोहन दोनों सेक्रीफाइस कर गए, तब तो बहुत अच्छी बात है। हम यहां पर एंट्री ऐसे बना देंगे, to Ram's capital account and to Mohan's capital account, और उसके बाद से जो प्रीमियम फॉर गुडविल है सिक्सटी थाउजेंड का, ये इनके सेक्रीफाइसिंग रेशियो में डिवाइड कर देते हैं। तो पहले चेक कर लिया जाए कि क्या दोनों पार्टनर ये जो हैं ये सेक्रीफाइस कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, और अगर कोई पार्टनर गेन कर गया तो एंट्री क्या होगी, फिर चेंज हो जाएगी, क्योंकि इसके लिए मैंने आपको एक और पैटर्न सिखाया था पहले से ही। तो चलिए पहले हम उसको चेक कर लेते हैं। तो सिक्सटी थाउजेंड की गुडविल लेकर आ रहा, हम ये पोर्शन इरेज कर देते हैं, यहां पर हम आपको इसके कैलकुलेशन शो करेंगे। तो अब स्टेप बाय स्टेप, सबसे पहले जो हमारा स्टेप होगा वो होगा हमारा सेक्रीफाइसिंग रेशियो को कैलकुलेट करना। तो वर्किंग नोट में हम यहाँ पर शो कर दे रहे हैं, सेक्रीफाइसिंग रेशियो का फॉर्मूला सबसे पहले नोट कर लेंगे। फॉर्मूला होता है old ratio minus new ratio, ये हमारा फॉर्मूला होता है। तो चलिए मोहन और राम यही दोनों पार्टनर है ओल्ड में, तो इन्हीं की कैलकुलेशन होगा। तो राम के लिए चलिए कैलकुलेट करेंगे। राम का ओल्ड रेशियो हमारे पास क्वेश्चन में कितना है, फोर बाई फाइव माइनस राम का न्यू रेशियो कितना है, four by nine. Same as it is Mohan के लिए देखेंगे तो मोहन के लिए ओल्ड रेशियो कितना है हमारे पास, वन बाई फाइव, और मोहन के लिए न्यू रेशियो कितना है, टू बाई नाइन। तो चलिए कैलकुलेट करके देख लेते हैं। नाइन फाइव हो जाएगा फोर्टी फाइव, दोनों में एल सी एम आ गया फोर्टी फाइव वैल्यू, और ये हो जाएगा थर्टी सिक्स और ये हो जाएगा ट्वेंटी। इधर सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा नाइन माइनस ये हो जाएगा टेन। वैल्यू हमने सॉल्व किया तो देखिए यहां पर क्या वैल्यू मिला, थर्टी सिक्स माइनस ट्वेंटी किए तो वैल्यू मिल जाएगा हमें sixteen divided by forty five. तो ये देखिए पॉजिटिव वैल्यू आया, मैंने आपको बताया था। तो थर्टी सिक्स माइनस ट्वेंटी ये आया वैल्यू हमारा पॉजिटिव में, तो पॉजिटिव वैल्यू आएगा तो हम ये क्वेश्चन में क्लियरली कह सकते हैं कि अगर हमने सेक्रीफाइसिंग रेशियो का फॉर्मूला अप्लाई किया और आंसर अगर हमारा पॉजिटिव आता है तो जो फॉर्मूला अप्लाई करते हैं वही हमारी कंडीशन हो जाती है। मतलब सेक्रीफाइसिंग का फॉर्मूला अप्लाई किए और पार्टनर का रेशियो पॉजिटिव आता है तो रेशियो सेक्रीफाइसिंग है वो। यहां पर देखते हैं तो नाइन माइनस टेन आ गया, मींस यहां पर वन बाई फोर्टी फाइव आया तो है, लेकिन माइनस में आएगा वैल्यू। और मैंने आपको पहले ही बताया था इस चीज को कि कभी भी रेशियो के साथ हम माइनस का साइन यूज नहीं करते हैं। माइनस का साइन अगर हम नहीं यूज करते हैं तो फिर क्या होगा ये, तो याद रखिएगा दो ही टर्म है, या तो सेक्रीफाइस या तो फिर गेनिंग। तो अगर हमने सेक्रीफाइसिंग रेशियो का फॉर्मूला अप्लाई किया और आंसर नेगेटिव आ गया तो हम सिंपली ये कहेंगे क्वेश्चन में कि ये पार्टनर जो है वो गेन किया है, ना कि सेक्रीफाइस किया है। तो देखिए वही कंडीशन आ गई। तो यहां पर कंडीशन क्या बनती है, अब देखिए कंडीशन क्या बनती है कि बोर्ड हमेशा जो है वो ऐसे एक्सेप्शनल केस ही पूछता है। तो जिस बात का डर है वही हो गया। यहाँ पे कंडीशन हम लोग कुछ और मान के चल रहे थे, एंट्री कुछ और आ गई। तो हमने जब कैलकुलेट किया तो ओल्ड पार्टनर जो है वो दोनों ही क्या हुए हैं, सेक्रीफाइस नहीं किए, एक हो गया है गेन। तो मैंने आपको एक एंट्री बताई थी कि जब भी क्वेश्चन में सेक्रीफाइसिंग गेनिंग का हम फॉर्मूला अप्लाई करेंगे और अगर उसमें कोई पार्टनर रेशियो के ऑपोजिट जाता है, मतलब रेशियो सेक्रीफाइसिंग का और वो हो रहा है गेन, तो ऐसे कंडीशन में एक फॉर्मूला लगता है मेरा जर्नल एंट्री ट्रिक, वो होता है गेनिंग, जो भी गेनिंग है, gaining partners capital account debit to sacrificing partners capital account, ये बस अप्लाई कर देना, मतलब जो फॉर्मूला है वो तो रहेगा ही, इसमें बस ये ऐड हो जाएगा और कुछ नहीं। तो premium for goodwill account debit to old partners capital account, ये आपको पता है। अब आप ओल्ड पार्टनर्स मत अप्लाई करिए, बस पार्टनर का नाम हटा के ये रूल यहां पर फिट कर दीजिए। तो प्रीमियम फॉर गुडविल अकाउंट है और क्वेश्चन में देखिए gaining partners capital account debit हो रहा है। क्वेश्चन में गेनिंग कौन है, तब यहां पर देखिए आपको तुरंत दिख रहा है कि मोहन गेन किया, तो यानी क्वेश्चन में हो जाएगा मोहन्स कैपिटल अकाउंट डेबिट, और सेक्रीफाइस कौन किया है, सिर्फ राम, तो हो जाएगा टू राम्स कैपिटल अकाउंट, ये हमारी एंट्री बन जाएगी। तो ये हमारी कंडीशन हो गई एंट्री के लिए। तो ये एंट्री आप नोट कर लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट आपके काम आएगा। अब इसकी वजह से अमाउंट कितना जाएगा, तो हमें ये क्वेश्चन आता है माइंड में। तो सबसे पहले देखिए लॉजिक लगाएंगे, प्रीमियम फॉर गुडविल अकाउंट सबसे पहले जितने से क्रेडिट है उतने ही से क्या हो जाएगा, डेबिट हो जाएगा। पहला स्टेप आप समझ लीजिएगा, ठीक है ना, क्योंकि debit is equal to credit होना चाहिए, तो ये जितने से क्रेडिट है उतने से ये डेबिट हो गया। नेक्स्ट टर्म क्या होगा, एम्स का कैपिटल अकाउंट में क्या वैल्यू जाएगी और आर्स का कैपिटल में कितना जाएगा, तो आर का कैपिटल क्रेडिट तो उतने से, मींस राम का कैपिटल अकाउंट क्रेडिट होगा, दोनों डेबिट जोड़ देंगे। तो फाइंड आउट करना हमें मोहन की कैपिटल। तो ध्यान से समझिएगा, Share of Mohan which is sacrificed, ठीक है, यहां पर क्योंकि ये सेक्रीफाइस करके इसे देगा, तो यहां पर कंडीशन क्या बनेगी अब आप समझिएगा। तो मोहन ने क्या हुआ, मोहन क्वेश्चन में गेन कर गया जो कि इसे गेन नहीं करना चाहिए था। तो अगर मोहन जो है उसे गेन नहीं करना चाहिए था तो गेन किया तो कितना गेन किया है वो अमाउंट ये आर को देंगे। तो कितना वैल्यू आएगा एम का कैपिटल में, यहां पर देखिए तो सिक्सटी थाउजेंड ऑलरेडी हमारे पास ये गुडविल की वैल्यू दी हुई है, प्रीमियम फॉर गुडविल। इसमें सबसे पहले हम कैलकुलेट करेंगे टोटल फर्म की गुडविल। टोटल फर्म की गुडविल कैसे फाइंड आउट होती है, जो न्यू पार्टनर फर्म में आएगा उसका जो रेशियो होता है उसका रेसिप्रोकल कर देते हैं तो हमें टोटल वैल्यू पता चलती है। For example one by three है तो वन बाई थ्री सोहन का है ना, तो इसमें अगर हम पूछे कि राम और मोहन का शेयर क्या होगा तो वन बाई थ्री अगर सोहन का है तो टू बाई थ्री राम और मोहन दोनों का मिलाकर हो गया। तो वही चीज यहां पर हम रेसिप्रोकल करके टोटल वैल्यू निकाल लें, मींस थ्री बाई वन हमने कर दिया तो हमें टोटल फर्म की वैल्यू, डिनोमिनेटर पे थ्री वैल्यू है तो डिनोमिनेटर वैल्यू से मल्टीप्लाई कर देंगे, ये टोटल वैल्यू पता चल गई। फिर मल्टीप्लाइड बाई करेंगे मोहन का शेयर, तो मोहन का शेयर कितना है यहाँ पर गेनिंग में वन बाई फोर्टी फाइव, तो यहां पर हमने वन बाई फोर्टी फाइव लिख दिया। क्लियर। अब यहां पर सॉल्व करके निकाल लेंगे वैल्यू। तो ये देखिए सबसे पहले ये सॉल्व करेंगे थ्री से, थ्री वन जा थ्री, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, और फिफ्टीन से इसे काटेंगे तो फिफ्टीन फोर जा सिक्सटी, और ये ट्रिपल जीरो यहां पर आ गया। मींस वैल्यू आया मोहन का फोर थाउजेंड। तो टोटल वैल्यू यानी कि राम्स कैपिटल अकाउंट में क्रेडिट कितने होंगे, sixty thousand plus four thousand हो गया value total sixty four thousand. ये वैल्यू हमारा क्वेश्चन में आएगा। पूरा पैटर्न हमारा ये है क्वेश्चन का। अब आप इस क्वेश्चन में प्रैक्टिस करिएगा जरूर से, कोई भी प्रॉब्लम होता है तो आप हमें व्हाट्सएप पे कांटेक्ट भी कर सकते हैं या कमेंट भी कर सकते हैं। हमारी ऑनलाइन क्लासेस भी अवेलेबल है, आपको मैं बता चुका हूं ऑलरेडी। आपको ज्वाइन करना है तो आप हमें कांटेक्ट भी कर सकते हैं, आपको सारी फैसिलिटी दी जाएगी, नोट्स प्रोवाइड किए जाएंगे, रेगुलर आपकी क्लासेस, रेगुलर टेस्ट अपडेट, सारी फैसिलिटीज अवेलेबल हैं। तो ये हमारा पूरा पैटर्न था। अब इसके बाद से आप इसको सॉल्व करिएगा क्वेश्चन को अच्छे से, कोई प्रॉब्लम होगा तो बताइएगा। जो हमारा नेक्स्ट वीडियो टॉपिक होगा वो होगा हमारा वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व के ऊपर। तो वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व का टॉपिक पे मैं आपको कैलकुलेशन ट्रिक्स पहले बताऊंगा, उसके बाद से उसके सॉल्यूशन पोर्शन बताऊंगा। तो ये हमारा पूरा पैटर्न कंप्लीट होता है। वीडियो आपको अच्छा लगा होगा स्टूडेंट्स तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर लीजिए जिससे कि मेरी वीडियो अपलोड हो तो आपको तुरंत इंफॉर्मेशन मिल सके। ओके स्टूडेंट्स, अब आप पढ़ाई करिए। All the best, thank you.